हेलो डियर, वेलकम करता हूँ आप सभी को यूट्यूब चैनल Nursing Gyan में। जितने भी सेकेंड ईयर के डियर स्टूडेंट हैं तो पता है कि कल हम लोग एम एस एन वन और एम एस एन टू दोनों से जो है हम लोग एक एक प्रश्न एक ही वीडियो में किए थे। और आज हम लोग जो है चाइल्ड हेल्थ और mental_health यानी दो सब्जेक्ट कल हो चुका था एक एक प्रश्न, और आज के इस वीडियो में एक एक प्रश्न हम लोग चाइल्ड हेल्थ से और एक प्रश्न mental_health से कर लेंगे, तो हमारा चारों सब्जेक्ट से एक एक क्वेश्चन और इसी सप्ताह में क्लियर हो जाएगा। तो इसलिए आप लोग पढ़िए समझिए, मैं तो रिवीजन करवाऊंगा ही फिर से, ताकि जो लोग शुरू से नहीं पढ़े उनको भी बेनिफिट्स हो जाए, बट जो एक बार अच्छे से पढ़ लिए रहेंगे उनको रिवीजन में और ज़्यादा जो है क्लियर हो जाएगा। समझ गए? चलिए शुरू करते हैं। चाइल्ड हेल्थ से mental_health से एक एक प्रश्न लिया गया है, बहुत बढ़िया इंपॉर्टेंट प्रश्न है, समझिएगा। और यह प्रश्न आपके एग्जाम में पूछने की बहुत बार इस बार संभावना है। ओके, बिना किसी देरी किए हुए चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, कहता है ECT में हम आप लोग को ECT पढ़ा चुके हैं इससे पहले वाले वीडियो में mental_health के। ECT के मैकेनिज्म, ECT कैसे देते हैं, कब देते हैं, कब नहीं देना चाहिए, ECT के बारे में कंप्लीट वीडियो दे चुके हैं। तो जो लोग नहीं देखे हैं जाकर देखिए, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है लॉन्ग के लिए। आज हम लोग देखेंगे कि ECT जो देते हैं, चूँकि ECT एक उपचार है, एक इलेक्ट्रोवेव उत्पन्न करने का एक जो है थेरेपी है, जो कि एक भयंकर पागलपन मरीजों में दिया जाता है, खतरनाक मरीजों में, समझ गए। तो इसमें ECT देने में नर्स की क्या भूमिका होती है, यह भूमिका यहाँ पे पूछा गया है। अब मैं यहाँ पे एक बता दूँ, जो ECT वाले वीडियो अच्छे से देख लिए होंगे और जो ये जानते हैं कि किसी भी पेशेंट को नर्सिंग देखभाल कैसे देते हैं, यानी सर्जरी के कंडीशन में, तो सर्जरी में क्या होता है, सर्जरी से पहले, सर्जरी के दौरान और सर्जरी के बाद, तीन स्टेप होता है, जानते हैं। प्री होता है, इंट्रा होता है यानी पेरी होता है और पोस्ट होता है, तीन होता है। और इसी तीनों कंडीशन में देखभाल देते हैं। ठीक उसी प्रकार से जिस प्रकार से सर्जरी वाले पेशेंट का देखभाल करते हैं तीनों कंडीशन में, उसी प्रकार से हम ECT वाले मरीजों में भी करेंगे। तो जो लोग ECT वाले वीडियो अच्छे से देखे होंगे तो उनको पता है कि क्या-क्या होता है, कब होता है, क्या कर किया जाता है, तो उसी पर आधारित तीनों कंडीशन में आराम से लिख देंगे। बाकी चलिए हम लोग पढ़ते हैं। आपके सामने है role of nurse in ECT। ECT प्रदान करने में नर्स की क्या भूमिका होती है, इस चीज़ को हमको यहाँ पे देना है, समझ गए। सबसे पहले भूमिका में हम पहला पॉइंट क्या लिखेंगे कि ECT के पूर्व नर्सिंग देखभाल। जिस प्रकार से सर्जरी से पूर्व देखभाल होता है उसी प्रकार से ECT से पूर्व देखभाल होगा, समझ गए। अब ECT से पहले क्या होगा, ECT से पूर्व रोगी व उसके संबंधियों से सहमति प्राप्त किया जाएगा, लिखित सहमति लिया जाएगा। चूँकि आप लोगों को पता है कि रिटन कंसेंट हम लोग जो है ECT के तैयारी में देखे थे कि लिखित सहमति लेंगे, तो यहाँ भी होगा, सर्जरी में भी करते हैं।
रोगी को सभी लैब इन्वेस्टिगेशन व शारीरिक जांच करनी चाहिए। जिस प्रकार से सर्जरी में हम लोग सर्जरी से पहले सभी प्रकार के लैब जांच, फिजिकल एग्जामिनेशन करवाते हैं, उसी प्रकार से ECT में भी टोटल लैब इन्वेस्टिगेशन और जो है फिजिकल एग्जामिनेशन होगा। समझ गए। रोगी को ECT से आठ घंटे पूर्व मुंह से खाने को नहीं दिया जाएगा। अब जो भी पेशेंट को जिस प्रकार से सर्जरी में होता है, ठीक उसी प्रकार से ECT में भी यहाँ पे किया जाएगा। ECT में भी मुंह से जो है आठ घंटे छः घंटे पहले भोजन मुंह से नहीं दिया जाएगा। क्यों? क्योंकि मुंह से सिक्रेशन को कम करना रहता है। समझ गए। रोगी व उसके रिलेटिव को ECT प्रक्रिया के बारे में विस्तार से समझाकर उनका सहयोग प्राप्त करना चाहिए। जो भी मरीज है, मरीज के जो भी सखा संबंधी साथ में आया है, उसको ECT बारे में बताएंगे कि कैसे यह प्रक्रिया चलेगा और उससे अगर कोई सहयोग लेना है तो उससे सहयोग भी प्राप्त आप कर सकते हैं। समझ गए। रोगी को शरीर पर स्थित धातु की वस्तुओं हटा लेना चाहिए, जैसे कृत्रिम अगर दांत लगा हो तो दांत को निकलवा दे, घड़ी पहना हो घड़ी, चूड़ी पहना हो चूड़ी, अंगूठी पहना हो अंगूठी, ये सारे चीज़ को हम लोग क्या करेंगे, उतरवा देंगे ECT देने से पहले में ही। समझ गए। आगे है, रोगी को शरीर के कसे हुए कपड़े को हटाकर ढीले कपड़े पहनाने चाहिए। अब रोगी के शरीर पर कोई भी जो है टाइट कपड़ा अगर रोगी पहना हुआ है तो उसको हटा देंगे और उसको हटाकर क्या करेंगे कि उसको हटाकर हम लोग ढीले कपड़े जो है पहनाएंगे पहनाएंगे। समझ गए, एज ए नर्स। महिला रोगी को लिपस्टिक लगा है तो वो उतरवा देंगे, नेल पॉलिश को हटवा देंगे और साइनोसिस को पहचान की जा सके। नेल पॉलिश पर नेल पॉलिश इसीलिए हटाया जाता है ताकि जो हम लोग ऑक्सीमीटर से जो ऑक्सीजन लेवल चेक करते हैं ना, तो वह पता चल सके। अगर उस पर पॉलिश लगा रहेगा तो वह नहीं चेक हो पाएगा। समझ गए, जिससे साइनोसिस की पहचान नहीं हो पाएगा। रोगी को मल मूत्र त्याग करने हेतु प्रोत्साहित करें। जिस प्रकार से सर्जरी से पहले पेशेंट का मल मूत्र त्याग करने के लिए प्रोत्साहित करते हैं, उसी प्रकार से ECT से पहले भी मल मूत्र त्याग करने के लिए पेशेंट को प्रोत्साहित करेंगे। क्योंकि जब यह प्रोसेस शुरू हो जाएगा तो उस दौरान मल मूत्र मालूम न दे। समझ गए। रोगी को 30 मिनट पूर्व आवश्यक औषधियाँ दी जानी चाहिए। अब चूंकि जो लोग पढ़े होंगे ECT के बारे में उनको पता है, मैंने बताया था कि 30 मिनट पहले सिक्रेशन को रोकने वाला एट्रोपिन दिया जाता है। जो जो मुंह से ज़्यादा सिक्रेशन ना हो उसको रोकने के लिए एट्रोपिन सल्फेट दिया जाता है। समझ गए। उसके बाद यही सब दवाइयाँ जो है होता है। उसके बाद जो है आपको ECT रूम में सभी आवश्यक उपकरण की व्याख्या करनी चाहिए। जब आप पेशेंट को तैयार कर देते हैं तो पेशेंट को ECT रूम में ले जाने से पहले एक बार ECT रूम को चेक कर लेते हैं कि कोई उपकरण वगैरह तो कमी नहीं है।
फिर रोगी को संपूर्ण रिकॉर्ड सहित ECT में पहुंचाना चाहिए। फिर जब देख लेते हैं ECT रूम सब ओके है तो टोटल रिकॉर्ड के साथ, फाइल के साथ जितने भी जांच वगैरह हुआ है सभी रिकॉर्ड के साथ ECT में रोगी को पहुंचाते हैं। और रिकॉर्ड ECT रूम में पहुंचाने के साथ ही ECT से पूर्व देखभाल समाप्त हो जाता है नर्स का, समझ गए। तो ये हो गया ECT से पहले की देखभाल, जो कि एक बेसिक देखभाल है, जो एक ECT होने से पहले क्या-क्या चीज़ करेंगे वो सारे चीज़ को यहाँ पे लिखना रहता है। ओके, दूसरा है यहाँ पे ECT के दौरान। अब ECT से पूर्व देखभाल हो चुका है, ECT रूम में मरीज को हम लोग ले आए हैं, तो अब ECT के दौरान क्या देखभाल होगा जब ECT चलेगा उस दौरान, चलिए देखते हैं। नर्स को ECT रूम में, समझ गए ना, नर्स को ECT रूम में रोगी को आरामदायक बिस्तर पर सुपाइन पोजीशन में लिटाकर कशेरुक दंड के नीचे तकिया लगाना चाहिए ताकि वर्टेब्रल कॉलम में फ्रैक्चर ना हो। तो आप लोग को पता है, हम पढ़ाए थे तो वहाँ पे ECT के तैयारी में बताए थे कि मरीज को सही स्थिति प्रदान करना ECT में। वहाँ पे बताए थे कि सुपाइन पोजीशन में पीठ के बल लेटाएंगे, चूँकि जब पीठ के बल लगाइएगा तो जोर के झटका लगने से हो सकता है पेशेंट के जो वर्टेब्रा है, रीढ़ की हड्डी, उसमें फ्रैक्चर हो सकता है। तो इसके लिए जो है उसके नीचे हम लोग तकिया लगा देते हैं फ्रैक्चर से बचाने के लिए। तो ये हो गया आपका। दूसरा है रोगी को शांति व तनाव कम करने के लिए एनेस्थेटिक ड्रग दी जानी चाहिए। पेशेंट को ज़्यादा दिक्कत ना हो इस ECT देने से, शांति देने के लिए, तनाव कम करने के लिए एनेस्थेटिक ड्रग देते हैं, समझ गए। यानी जो सुन्नपन लाता है व्यक्ति को, जो है अर्ध कॉन्शियस में ले जाता है, समझ गए। रोगी को जूते उतारने चाहिए ताकि पैर में प्रतिक्रिया देखी जा सके। अब आप लोग को पता है कि जब ECT देते हैं तो हम लोग पैर में जो है रिएक्शन देखते हैं, प्रतिक्रिया देखते हैं ECT का, समझ गए। तो उसके लिए जूता को उतरवा देनी चाहिए ताकि तलवा में पता चल सके। रोगी में टंगू बाइट रोकने व रेस्पायरेशन हेतु, समझ गए ना, माउथ गैग का उपयोग करना चाहिए। टंगू बाइट का मतलब होता है, अब ये भी लोगों को मैं पढ़ा चुका हूँ कि टंगू बाइट कर सकता है पेशेंट, समझ गए, मुंह से अपने दांतों से जीभ को काट सकता है। कब होता है, जब झटका लगता है तो दांत पे दांत जो है बैठाने लगता है पेशेंट, तो उससे जीभ कट सकता है, समझ गए। मुंह बंद होने से रिस्पायरेशन रुक सकता है, तो इसके लिए मुंह में माउथ गैग लगा देते हैं जो मुंह को खुला रखता है, जो तंगी को कटने से बचाता है और रिस्पायरेशन को अच्छा रखता है। ओके, ECT के थाई को थाई सीट से बांध देना चाहिए व गर्दन कंधों को सहारा प्रदान करना चाहिए। अब जो ECT थाई होता है उसको जो है थाई सीट से बांध देनी चाहिए, उसमें लगा होता है पट्टी, उसको बांध देनी चाहिए। और गर्दन को जो है हम लोग जो ECT के जो थाई, ECT के जो थाई होता है उसको थाई सीट से बांध देनी चाहिए, समझ गए।
और इसलिए बांध देना चाहिए ताकि झटका लगे तो पेशेंट जो है सुपाइन पोजीशन में ही रहे, इधर उधर ना हो, समझ गए, क्योंकि जोड़ के झटका जाता है उससे दौरा एकदम उत्पन्न होता है, समझ गए। तो जिससे पेशेंट इधर से उधर हो सकता है, तो उसको फिक्स करने के लिए जो है थाई को टाइट सीट से क्या करते हैं, बांध देते हैं कस के, और गर्दन को सहारा प्रदान करते हैं। ओके, ECT द्वारा उत्पन्न जो भी दौरा होता है, सीजर होता है, उसको ध्यानपूर्वक अवलोकन करना चाहिए कि कितना सीजर जो है उत्पन्न हुआ है, कितने देर के लिए, समझ गए। एंड रोगी को गर्दन को हाइपर एक्सटेंडेड पोजीशन में रखकर टंग्यू बैक फॉल करना चाहिए। अब जो मरीज है ECT के दौरान पेशेंट का जो आ, आ, सिर का पोजीशन है, गर्दन का, वह बिल्कुल तान के तन के रखने के लिए कहेंगे ताकि जो टंगू बैक फॉल है अंदर की तरफ जो है टंगू जीभ ना जाए, समझ गए। तो ये चीज़ को ध्यान में रखेंगे। तो यह सब कुछ कुछ चीज़ें ईसीजी के दौरान, ECT के दौरान देने में ध्यान रखते हैं। अब हम लोग देखेंगे ECT के बाद का देखभाल। ओके, ECT के पश्चात नर्सिंग देखभाल। अब ECT के बाद का देखभाल, तो बाद की देखभाल में क्या-क्या होगा, तो पहले देख लिए, दौरान देख लिए। दौरान मतलब जब ECT चल रहा होता है तो क्या-क्या चीज़ की सहायता करेंगे, समझ गए। अब हम लोग देखेंगे यहाँ पे ECT के बाद। तो ECT के बाद में सबसे प्रथम होता है कि जैसे ही ECT समाप्त होता है तो total vital sign, pulse, temperature, समझ गए, हार्ट बीट, ये सब का रिस्पायरेशन, ये सब का जो है जांचेंगे निरंतर। ओके, रोगी को साइड लाइन रेलिंग उपलब्ध करवाकर, मतलब जो रोगी है उसको साइड लाइन रेलिंग उपलब्ध करवाकर साइड लाइन पोजीशन दी जाती है, जिससे जो स्रावी पदार्थ हो वह मुंह के द्वारा बाहर निकल जाए। जब ECT चल रहा होता है तो हो सकता है उस दौरान व्यक्ति के सिक्रेशन जो है बाहर नहीं आ रहा होता है, समझ गए। तो इसके लिए क्या करते हैं कि स्रावी पदार्थ को बाहर निकालते हैं साइड लाइन पोजीशन देकर। ओके, रोगी में उत्पन्न जटिलताओं को पहचान कर शीघ्र उपचार करवाना चाहिए। अब जो रोगी है उसमें कॉम्प्लिकेशन को पहचानना चाहिए कि अगर ECT के बाद अगर कोई जटिलता उसमें दिखे, जो जटिलता हम लोग पढ़ा चुके हैं, जैसे हेडेक होना, समझ गए, बेचैनी होना, रेस्टलेस होना, समझ गए, बहुत सारे जो है जटिलता हम लोग बता चुके हैं। तो उस जटिलता में से कोई भी जटिलता देखे तो तुरंत डॉक्टर को सूचित करेंगे और उसका ट्रीटमेंट करवाएंगे। ओके, आगे है रोगी को होश में आने पर समय, व्यक्ति, स्थान व घटना का पुनः परिचय करवाना चाहिए। अब चूंकि ई सी जी, ECT जो दिया गया है तो उसमें एनेस्थेटिक ड्रग का उपयोग किया गया है, बेहोशी वाला ड्रग का, तो पेशेंट बेहोशी हो सकता है। तो जब पेशेंट ECT के बाद बेहोश टूटे, जब बेहोशी ख़त्म हो जाए तो अपने आसपास के चीज़ों से परिचय करवाना चाहिए, समझ गए। श्वसन की कठिनाई में ऑक्सीजन प्रदान करें। ECT देने के बाद पेशेंट को अगर ऑक्सीजन का दिक्कत हो रहा हो सांस लेने में, तो आप जो है ऑक्सीजन दे सकते हैं, समझ गए।
रोगी को ज़्यादा से ज़्यादा आराम देना चाहिए। रोगी को ECT रिकॉर्ड बनाकर उसका संक्षिप्त विवरण लिखना चाहिए। अब चूँकि हम लोग जानते हैं कि ECT सप्ताह में दो से तीन बार दिया जा सकता है, तो इसलिए हमें रोगी का रिकॉर्ड बनाना चाहिए कि ECT कितना दिया गया, कितना जो है झटका दिया गया, कितना बार सप्ताह में दिया गया, रिकॉर्ड बनाकर रखते हैं ताकि इसका आगे ज़रूरत पड़ने पर उपयोग किया जा सके। तो यह हो गया ECT का देखभाल। आ देखिए यहाँ पे देखभाल में कोई लिमिट नहीं है। देखभाल में आप पेशेंट के सहायता करने के लिए हैं, तो देखभाल चाहे आप पेरी में कीजिए, चाहे इंट्रा में कीजिए या पोस्ट में कीजिए, जिस भी कंडीशन में आप देखभाल कर रहे हैं आप अपने स्किल को डेवलप कीजिए कि आप क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं मरीज के सहायता में। एक्स्ट्रा चीज़ें बिल्कुल नहीं करना है, जो डॉक्टर के खिलाफ में हो जाए, जो डॉक्टर नहीं कहे वो चीज़ बिल्कुल नहीं करना है। हाँ, मरीज के देखभाल सहायता के लिए आप अपने विवेक का इस्तेमाल करके और सारे चीज़ लिख सकते हैं, जो एक प्रकार से सर्जिकल पेशेंट वाले का लिए होता है, ठीक उसी प्रकार से यहाँ भी देखभाल लिख सकते हैं, बट मैटर दोनों अलग होना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे चीरा लगा रहता है, सर्जरी रहता है, यहाँ पे ECT है जो कि इलेक्ट्रिक करंट पास किया जाता है ब्रेन में झटका दिलाने के लिए। तो ये चीज़ें समझकर और आपको तीनों कंडीशन में लिख देना है देखभाल। और यह प्रश्न अकेला दस नंबर में पूछता है बार बार, ओके, कि ECT का नर्सिंग देखभाल बताए, नर्सिंग प्रबंध बताए, बता दिए। चलिए हो गया समाप्त। अब टोटल का मैंने यहाँ पे इंग्लिश दे दिया है, जो इंग्लिश वाले कैंडिडेट हैं वो इंग्लिश में ही तैयारी कीजिए, हिंदी को छुइए भी मत, क्योंकि कन्फ्यूजन क्रिएट करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। टोटल इंग्लिश दे दिए हैं, PDF में आपको हिंदी इंग्लिश दोनों रहता है, टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। अब हम लोग चलेंगे चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग के ऊपर। हम mental health nursing से एक प्रश्न देख लिए, अब हम लोग चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग की तरफ आ रहे हैं और चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग के छठा नंबर का जो है हम लोग यूनिट आज शुरू यहीं पर कर रहे हैं। छठा जो यूनिट है वह बहुत शानदार यूनिट है, उसमें विभिन्न प्रकार के डिसऑर्डर के बारे में पढ़ना है। नाम ही है चैप्टर का कि different disorder in child child मतलब बच्चे में विभिन्न प्रकार के डिसऑर्डर विकारों के बारे में, समस्याओं के बारे में पढ़ना है यूनिट नंबर छः में, समझ गए। तो चलिए इसमें हम लोग का पहला और अच्छा और पूछे गए प्रश्न है Nephrotic syndrome, समझ रहे हैं। Nephrotic syndrome है, इसके कारण, इसके लक्षण, निदान, प्रबंध, नर्सिंग देखभाल, सब चीज़ बताना है कि Nephrotic syndrome होता क्या है। चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग में हो सकता है यह प्रश्न जो है आपको पूछ दे मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग में, क्योंकि दोनों जगह पढ़ना है तो टेंशन नहीं लेना है। और वो मेडिकल सर्जिकल में जब क्वेश्चन ही आएगा तो मैं वहाँ पर पढ़ाऊँगा भी नहीं, क्योंकि जब यहाँ पढ़ाइए देते हैं तो वहाँ पढ़ाने की क्या ज़रूरत है। बस थोड़ा सा डिफरेंस होगा कि जो देखभाल होगा, जो दवाई का डोज होगा वो बदल जाएगा, क्योंकि बच्चा के लिए कम डोज होगा, देखभाल अलग तरीके से होगा, एक नॉर्मल मरीज के लिए अलग तरीके से देखभाल करेंगे, बाकी देखभाल सब समान ही रहेगा, बस ट्रीट जो है हम थोड़ा-थोड़ा अलग करेंगे, चूँकि एक बच्चा है और एक नॉर्मल सियाना हो सकता है, तो दोनों को तो अलग अलग तरीका ना देखभाल होगा। तो उस बच्चे के हिसाब से बच्चे में देखभाल करेंगे और अगर एक नॉर्मल है तो नॉर्मल वाले के हिसाब से देखभाल करेंगे, बाकी टोटल मैटर समान होगा। तो इसलिए जो यहाँ पढ़ा देते हैं वहाँ नहीं पढ़ाएंगे, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन आपको टैली करेगा चाइल्ड हेल्थ में भी और एमएसएन में भी। ओके, चलिए अब यहाँ पे देखिए Nephrotic syndrome. अब आपको कहीं कहीं कुछ कुछ दिमाग में आ रहा होगा कि नेफ्रोटिक मतलब नेफ्रॉन, नेफ्रॉन गुर्दा से रिलेटेड है, तो नेफ्रोटिक भी कहीं ना कहीं गुर्दा से ही रिलेटेड होगा। बिल्कुल है गुर्दे से ही रिलेटेड, मतलब किडनी से ही रिलेटेड है। Nephrotic syndrome एक चिकित्सीय स्थिति है जो तब होती है जब किडनी के फिल्टर यानी जो छन्नी होती है वह क्षतिग्रस्त हो जाते हैं। Nephrotic syndrome, सिंड्रोम के मतलब होता है कि विकार होना, समझ गए, समस्या होना। तो Nephrotic syndrome तब होता है, देखिए Nephrotic syndrome एक समस्या वाला लक्षण है, एक चिकित्सीय लक्षण है जो आपको दिखाना चाहिए डॉक्टर को। और यह तब होता है जब आपके किडनी के जो फिल्टर होता है, जो नेफ्रॉन है, चूँकि छानने का काम कौन करता है, नेफ्रॉन ही न करता है। जो भी चीज़ आपके किडनी में छनता है वह नेफ्रॉन ही करता है। चूँकि नेफ्रॉन को हम लोग कार्यात्मक और संरचनात्मक दोनों इकाई कहते हैं किडनी का, तो यह काम भी करता है नेफ्रॉन। कौन सा काम, छानने का काम करता है, फिल्टर का काम करता है। तो जो नेफ्रॉन होता है उसी, चूँकि नेफ्रॉन ही छनने का काम करता है फिल्टर का, तो यही जो है हमारा इसी में क्षतिग्रस्त हो जाता है, ख़राब हो जाता है, जिसके फलस्वरूप जो वेस्ट मटेरियल जो अत्यधिक ब्लड में होता है उसको नहीं छन पाता है और बहुत ज़्यादा जो है ब्लड में ये प्रोटीन वगैरह निकलने लगता है, समझ गए। देखिए Nephrotic syndrome में किडनी के छन्नी जो होता है, जिसे नेफ्रॉन हम लोग बोलते हैं, उसमें बड़े बड़े छेद हो जाते हैं, यानी ख़राब हो जाता है, वह क्षतिग्रस्त हो जाता है, जिसके कारण से जो अतिरिक्त पानी ब्लड में होता है और जो उत्सर्जी पदार्थ वेस्ट मटेरियल होता है, उसके साथ साथ में जो हमारे ब्लड में आवश्यक तत्व भी होते हैं जैसे प्रोटीन, इसका मात्रा जो है पेशाब के साथ जो है बहुत ज़्यादा निकल जाता है, जिससे शरीर में प्रोटीन की मात्रा में कमी हो जाती है और शरीर में सूजन आ जाता है। अब छन्नी खराब हो जाने से, मानिए चाय का छन्नी है, समझ गए, आप चाय को छानने का काम कर रहे हैं, समझ गए, चाय में हो सकता है बहुत बहुत महीन महीन जो है चाय पत्ती का जो है ए, ए, धूल के समान चाय पत्ती आपके चाय में निपटा हो। आप छन्नी से छान रहे हैं, छन्नी का छेद बड़ा हो गया है कहीं पे कट फटने से, तो उससे जो है छेद से ही जो है आपके चाय पत्ती भी निकल रहा है, तो क्या हो गया, छन्नी आपका ख़राब हो गया, जिससे चाय के साथ साथ चाय पत्ती भी बाहर जा रहा है, तो तो ख़राब ही है ना। तो उसी प्रकार से Nephrotic syndrome किडनी में होता है, गुर्दा में होता है कि गुर्दा का जो छन्नी होता है, जो जिसे हम लोग नेफ्रॉन कहते हैं, वह छन्नी में मतलब छानने में असमर्थ होता है। क्यों? क्योंकि इसमें क्षतिग्रस्त होने से जो वहाँ का छेद होता है वह जो है बड़ा बड़ा हो जाता है, जिससे जो ब्लड में हमारा बहुत सारे जो वेस्ट मटेरियल होता है और जो पानी होता है वह जो छनने के बाद हल्का सा वेस्ट सिर्फ निकलना चाहिए, तो वह वेस्ट के साथ में बहुत ज़्यादा पानी भी निकल जाता है। छेद बड़ा होने से, छन्नी क्षतिग्रस्त होने से पानी भी निकल जाता है और जो आवश्यक है शरीर के लिए प्रोटीन, तो वह प्रोटीन भी भारी मात्रा में शरीर से निकल जाता है, जिसके कारण बॉडी में पानी ज़्यादा निकल जाने से पेशाब के थ्रू, चूँकि वेस्ट मटेरियल को यूरिन के द्वारा ही ना बाहर निकालता है, तो उसी प्रकार से वेस्ट तो निकलता ही निकलता है, लेकिन उसके साथ बहुत ज़्यादा पानी भी निकल जाता है और प्रोटीन भी जो है निकल जाता है छनने के बाद ज़्यादा मात्रा में, जिससे होता यह है कि हमारे बॉडी में प्रोटीन की कमी हो जाती है और साथ में सूजन आने लगता है पानी के कमी होने से। यही जो है हमारा Nephrotic syndrome होता है। समझ गए? उम्मीद है समझ गए होंगे। Nephrotic syndrome किडनी का एक रोग है जिसमें विभिन्न प्रकार के लक्षण जो है आपको देखने को मिलते हैं। मुख्यतः यह तीन लक्षण देखने को मिलते हैं, वही जो मैंने ऊपर पढ़ाया समझाया वही सब है। हाइपो हाइपो एल्बुमिनिया, समझ गए? हाइपो एल्बुमिनिया का मतलब है कि बॉडी में छिद्र बड़ा होने से जो वेस्ट मटेरियल एल्बुमिन होता है वह निकलना तो बॉडी से चाहिए, चूँकि यह वेस्ट मटेरियल है तो निकलना तो चाहिए, बट इतना ज़्यादा निकल जाता है कि यह बॉडी में भी नहीं रह पाता है और फिर जो है एल्बुमिन कमी हो जाता है बॉडी में। तो हाइपो एल्बुमिनिया, हाइपो मतलब कम और एल्बुमिनिया मतलब एल्बुमिन, समझ गए? हाइपरकोलेस्ट्रोलेमिया, अब प्रोटीन जो होता है क्या करता है हमारे बॉडी में बहुत ज़्यादा चीज़ों को अच्छा रहता है बॉडी के लिए, लेकिन हाइपर कोलेस्ट्रोलेमिया हो जाता है। क्यों? क्योंकि जो है यह हमारे बॉडी में जो छनने की क्रिया है वह बाधित हो जाता है, जिससे अच्छे से छन नहीं पाता है, जिससे जो वेस्ट मटेरियल है वह क्लो कोलेस्ट्रॉल के रूप में बॉडी के जो ब्लड वेसल्स है उसमें बढ़ने लगता है, जिसे हाइपर कोलेस्ट्रोलेमिया कहते हैं। ओके, और सूजन हो जाता है। तो यह तीन मुख्यतः लक्षण देखने को मिलता है, जिसको याद रखिएगा। ओके, आगे अब इसका कारण होने का कारण क्या होता है, Nephrotic syndrome होने का कारण क्या होता है? तो कारण में यही होता है कि जो छन्नी है ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस, इसमें खराबी, मतलब जो छन्नी है ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस, इसमें जो है विकार हो जाता है, जिसे ग्लोरोनेफ्राइटिस कहते हैं। डायबिटीज मेलाइटिस, चीनी का रोग होना व्यक्ति में, सिकल सेल एनीमिया, समझ गए, सिकल सेल एनीमिया भी कारण होता है।
टीबी भी कारण बनता है, टीबी पेशेंट है तो, और हेपेटाइटिस मतलब अगर किसी को यकृत में हेपेटाइटिस है तो यह भी कारण बनेगा। और गुर्दे का कैंसर, रीनल सैर्किनोमा, तो यह जो है आपको रीनल में कैंसर, गुर्दे में कैंसर है, समझ गए, या फिर यकृत में पर्दा, हेपेटाइटिस है, क्षय रोग है, सिकल सेल एनीमिया है, डायबिटीज़ का पेशेंट है, या फिर उसके जो ग्लूरोनेफ्राइटिस होता है उसमें ही कोई समस्या हो, तो यह सब कारण जो है आपको Nephrotic syndrome होने का होता है। ध्यान से देखिएगा, लक्षण को ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा तभी क्लियर कर पाइएगा, वरना कंफ्यूजन होगा। ओके, क्योंकि बहुत सारा बीमारी के बारे में पढ़ना है, किसमें कौन सा लक्षण होगा वह आपको सोचना पड़ेगा, थोड़ा सा अपना स्किल दिमाग भी लगाना पड़ेगा, क्योंकि सब में एकदम हंड्रेड परसेंट आप लक्षण को क्लियर याद करके रख नहीं सकते हैं, तो आपको थोड़ा थोड़ा दिमाग भी लगाना पड़ेगा कि कौन सा अंग खराब है और कौन सा अंग में बीमारी है और वह अंग का क्या काम है। तो जब वो अंग में खराबी होगा, गड़बड़ी होगा, तो उस काम को प्रभावित करेगा, तो उस काम को प्रभावित करेगा तो उससे जुड़ा जुड़ा जो भी लक्षण होगा उसको लिख देंगे हम लोग, समझ गए। चलिए यहाँ पे इंग्लिश दे दिए हैं, आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा। अब हम लोग लक्षण देखेंगे, तो लक्षण मैंने आपको बता दिया। मुख्य लक्षण यही होता है कि प्रोटीन्यूरिया होता है, यूरिन से बहुत ज़्यादा प्रोटीन निकलने लगता है, प्रोटीन्यूरिया होता है जो कि ऊपर बता ही दिए हैं। हाइपोएल्बुमिनिया होता है, यह भी बता दिए हैं, एल्बुमिन का कमी हो जाना। हाइपर कोलेस्ट्रोलेमिया होता है, मतलब कोलेस्ट्रॉल का लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। बॉडी में सूजन होता है जिसे एडिमा कहते हैं। तो यह जो है आपको Nephrotic syndrome होने का यह जो है आपको चार लक्षण याद रखना पड़ेगा, मुख्य लक्षण है, यह Nephrotic syndrome में होता है। ओके, लेकिन इससे रिलेटेड कुछ अन्य भी कारण हो, लक्षण दिखते हैं, जैसे त्वचा का पीला होना, एल्बुमिन का अगर मान गए आपके बॉडी में कमी होगा और वेस्ट मटेरियल बढ़ेगा, ठीक है ना, तो आपके बॉडी पीला होगा, समझ गए। खून की कमी भी होगा क्योंकि खून को अच्छे से छान नहीं रहा है, समझ गए। वजन बढ़ने लगेगा, कमजोरी होगा, भूख न लगेगा, पोटेशियम की सांद्रता बढ़ जाएगा, चूँकि पोटेशियम अगर आवश्यकता से अधिक हो जाएगा बॉडी में तो बढ़ेगा ही ना। इरिटेबिलिटी होने लगेगा जिसे चिड़चिड़ापन कहते हैं। तो ये सब जो है आपके क्या होते हैं अन्य कारण में याद रखिएगा। त्वचा पीला होना जिसे पैलोर कहते हैं, खून की कमी होना, वजन बढ़ना, कमजोरी होना, भूख न लगना, पोटेशियम का सांद्रता बढ़ना जिसे हाइपरकैलेमिया कहते हैं, और इरिटेबिलिटी मतलब पेशेंट को चिड़चिड़ापन लगना। ओके, निदान में क्या होगा यानी डायग्नोसिस क्या होगा, तो डायग्नोसिस में फिजिकल एग्जामिनेशन होगा, ब्लड की जांच होगा, हिस्ट्री टेकिंग मतलब इतिहास लेंगे, इतिवृत्ति लेना, मूत्र की जांच कराएंगे क्योंकि मूत्र के माध्यम से बहुत ज़्यादा प्रोटीन आने लगता है, समझ गए।
किडनी का जो है अल्ट्रासाउंड कराएंगे, रीनल यूएसजी, साथ में रीनल बायोप्सी भी होगा, किडनी का बायोप्सी भी होगा। तो यह सब, यह दो मुख्यतः जांच है, इसको ध्यान में रखिएगा। ओके, बाकी चिकित्सीय प्रबंध क्या होगा देख लीजिए। अगर संक्रमण के कारण अगर यह प्रॉब्लम है Nephrotic syndrome, तो उसके लिए एंटीबायोटिक देंगे। चूँकि लक्षणी कोई भी बीमारी होता हो उसमें जो जो लक्षण दिखेगा सबके लिए हम लोग ट्रीटमेंट करते हैं, सबके लिए दवाइयाँ देते हैं, तो वह सिम्टोमेटिक दवाइयाँ भी होगा। तो एंटीबायोटिक संक्रमण के लिए, एडिमा सूजन को नियंत्रित करने के लिए डायूरेटिक्स देते हैं, जैसे फुरसामाइड, जो क्या करता है आपके बीपी को भी कम करता है और सूजन को भी कम करता है डायूरेटिक दवा। उसका एक एग्जाम्पल है फ्रूसेमाइड। यह बाजार में अलग अलग जो है आपको ब्रांड से आता होगा, जैसे डाइटर आता है एक, समझ गए। तीसरा है संतुलित आहार, भोजन अच्छा देंगे, क्योंकि इसमें प्रोटीन का बहुत ज़्यादा रिलीज होता है, पेशाब से निकलते रहता है, तो उसके लिए हाई प्रोटीन युक्त भोजन भी आपको देना पड़ेगा साथ, क्योंकि इस रोग में प्रोटीन बहुत ज़्यादा क्षय होता है, इसलिए हाई प्रोटीन वाला जो जो भोजन होगा वो सब देते रहेंगे। चौथा है नमक को प्रतिबंध करना चाहिए, नमक को बिल्कुल न के बराबर करना चाहिए, समझ गए। तो ये तो हो गया आपका कुछ इलाज। बाकी Nephrotic syndrome छन्ना खराब हो जाने के बाद वही इलाज है कि रीनल ट्रांसप्लांट करवाना पड़ेगा, समझ गए, किडनी दूसरा लगवाना पड़ेगा। बाकी इसका कोई जो है अच्छा उपचार है नहीं, समझ गए, ये चीज़ें होता है। बाकी नर्सिंग प्रबंध, Nursing Care है, बच्चों को संक्रमण से पीड़ित होने पर, अब देखिए यहाँ पे हम बच्चे के में पढ़ रहे हैं, चाइल्ड में, इसलिए बच्चा लिखा है, समझ गए। अगर हम लोग नॉर्मल में पढ़ेंगे तो सीधा लिखेंगे मरीज, समझ गए, बच्चा के जगह पर मरीज। बच्चों को संक्रमण पीड़ित लोगों के संपर्क में आने से बचाना चाहिए। अगर बच्चे में संक्रमण है तो उसे अन्य रोगियों से बचाना चाहिए। बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा विश्राम दे, समझ गए। त्वचा का देखभाल करनी चाहिए, जैसे स्पंज बात करें, शरीर पर टेलकम पाउडर लगा कर रखें, ठीक है। बच्चे को नियमित स्थिर बदलते रहना चाहिए बिस्तरी घाव से बचाने के लिए। आँखों को विसंक्रमित सलाइन से साफ करना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा आराम करने से बच्चा का आँखों में जो है दिक्कत हो सकता है। छठा है बच्चे को जैविक चिन्ह प्रत्येक चार घंटे में नोट करते रहना चाहिए, समझ गए। बच्चे को इनटेक आउटपुट जो चार्ट होता है, मान के कितना वह पानी पिया, पानी पीने के बाद कितना वह मूत्र त्यागा, तो त्यागना हो गया आउटपुट और पानी पीना हो गया इनटेक, मतलब वह अंदर क्या चीज़ कितना ले रहा है और बाहर जो है मल मूत्र हो गया, उल्टी वगैरह हो गया, ये सब बाहर फेंकता है, तो वह हो गया आउटपुट, समझ गए। आठवां है यहाँ पे देख लीजिए, कहता है बच्चों को मनोवैज्ञानिक सहारा प्रदान करें, उसे दैनिक गतिविधियों में भाग लेने हेतु प्रोत्साहित करें, माता पिता को संबल प्रदान करें, वह बच्चों को देखभाल हेतु उचित शिक्षण प्रदान करें। तो ये सब कुछ जो है नर्सिंग प्रबंध है। नौ पॉइंट मैंने बताया। आपको और भी लगे कि किडनी की समस्या है, Nephrotic syndrome है, तो आप और क्या-क्या मदद पेशेंट के लिए कर सकते हैं, जैसे ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटीन युक्त भोजन लेने के लिए सलाह देंगे, वैसा आहार को शामिल करेंगे जिसमें हाई प्रोटीन युक्त पाया जाए, समझ गए ना।
और जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो है क्या करेंगे, पेय पदार्थ लेने के लिए कहेंगे, समझ गए। तो ये सारे चीज़ होता है। तो ये सब चीज़ें जो है आपको मैंने यहाँ पे बता दिया। Nephrotic syndrome क्लियर हो गया, यहाँ पे हिंदी हमने दे रखा है, इंग्लिश भी दे रखा है, तो आप लोग अपने हिसाब से इसको अच्छे से क्लियर कर लीजिएगा। ओके, तो ये सारे चीज़ मैंने आपको बता दिया। बाकी मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा, तब तक के लिए धन्यवाद, टेक केयर।